टीम इंडिया और बांग्लादेश के बीच कानपुर टेस्ट का पहला दिन बारिश के भेंट चढ़ गया। शुक्रवार 27 सितंबर से शुरू हुए इस टेस्ट के पहले दिन सिर्फ 35 ओवर का खेल हो सका, जिसमें बांग्लादेशी टीम ने पहले बैटिंग करते हुए तीन विकेट खोकर 107 रन बनाए। टीम इंडिया ने टॉस जीता था और कप्तान रोहित शर्मा ने पहले बॉलिंग का फैसला किया था, लेकिन ये दाव कुछ खास काम करता नहीं दिखा। तेज गेंदबाजों को वैसी मदद नहीं मिली जिसकी उम्मीद भारतीय टीम ने की थी और पहले बॉलिंग चुनी थी। इस पर वैसे ही सवाल खड़े होने लगे हैं, लेकिन मशहूर कमेंटेटर sanjay manjrekar ने इससे अलग एक ऐसे मुद्दे पर ध्यान खींचा जो रोहित शर्मा की कप्तानी को कटघरे में खड़ा करता है। जी हाँ, दरअसल ग्रीन पार्क स्टेडियम में ये मुकाबला बारिश के कारण देरी से शुरू हुआ था। कानपुर की परिस्थिति हवादार बनी हुई थी, इसलिए भारतीय टीम मैनेजमेंट ने शायद पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया, जो कानपुर के साथ भारत के किसी भी मैदान पर टेस्ट मैच में बहुत ही कम देखने को मिलता है। यहाँ तक कि 9 साल बाद भारत में खेले गए किसी टेस्ट मैच में टीम इंडिया के कप्तान ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला किया था। ऐसे में अब रोहित का ये फैसला सवालों के घेरे में आ गया। फिर टीम इंडिया को उम्मीद के मुताबिक जल्दी सफलता भी नहीं मिली और 35 ओवर में सिर्फ तीन विकेट ही हाथ लगे। वहीं कप्तान रोहित शर्मा ने इस दौरान चार गेंदबाजों का इस्तेमाल किया, जिसमें तीनों गेंदबाजों ने यानी रविचंद्रन अश्विन ने 35 ओवर डाले। इसमें दो विकेट पेसर यानी आकाशदीप और एक विकेट दिग्गज स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने लिए, यानी एक भी ओवर की गेंदबाजी बाएं हाथ के स्पिनर यानी ravindra jadeja को नहीं मिली। और पूर्व भारतीय बल्लेबाज और कमेंटेटर sanjay manjrekar ने रोहित के इसी फैसले पर सवाल खड़े कर दिए हैं। ये सवाल बाएं हाथ के बल्लेबाजों से भरे बांग्लादेश के टॉप ऑर्डर के खिलाफ ravindra jadeja से बॉलिंग ना करवाने को लेकर रहा। दरअसल इसी को लेकर मांजरेकर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यानी एक्स पर एक पोस्ट किया, जिसमें उन्होंने ravindra jadeja के कुछ आंकड़ों का जिक्र किया और लिखा कि रोहित को ये दिखाए जाने की जरूरत है। ये आंकड़े भारत और इंग्लैंड के बीच 2016 टेस्ट सीरीज के थे, जिसमें ravindra jadeja ने बाएं हाथ के बल्लेबाज और इंग्लैंड के पूर्व कप्तान एलिस्टर कुक को आठ पारियों में आठ बार अपना शिकार बनाया था और सिर्फ 75 रन उनके खिलाफ खर्च किए थे। वहीं मांजरेकर ने यह भी लिखा कि जब भी बाएं हाथ के बल्लेबाज क्रीज पर होते हैं तब रोहित कभी भी जडेजा को जल्दी गेंदबाजी पर नहीं लगाते। दूसरी ओर बांग्लादेश के बैटिंग ऑर्डर में शुरुआती चार खिलाड़ी बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं, जिसमें आमतौर पर यही माना जाता है कि बाएं हाथ के बल्लेबाजों के खिलाफ दाएं हाथ के ऑफ स्पिनर्स का इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि वो गेंद को बाहर की ओर निकालते हैं, जबकि बाएं हाथ के गेंदबाजों को बॉलिंग पर लगाने से अक्सर बचा जाता है। ऐसा इसलिए भी क्योंकि बाएं हाथ के बल्लेबाज उनके खिलाफ ज्यादा आसानी से बैटिंग कर पाते हैं और इसी कारण से ये फैसला एक बार के लिए सही नजर आता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बाएं हाथ के गेंदबाज को असर नहीं डाल सकते। जडेजा ने भी अपने करियर में दो टेस्ट विकेट में से 102 बार बाएं हाथ के बल्लेबाजों को अपना शिकार बनाया है। ऐसे में sanjay manjrekar का सवाल एक बार के लिए जायज भी नजर आता है। वहीं आपको बताते चलें कि कानपुर में दूसरे टेस्ट मैच में खराब मौसम ने मुश्किलें बढ़ा दी हैं। कानपुर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में शनिवार को बारिश के कारण दूसरा दिन का खेल नहीं हो सका और लगातार बारिश के कारण दूसरे दिन का खेल बिना कोई गेंद फेंके मैच को रद्द कर दिया गया।